लेहरों में चार जिन्दगिया फंसी हुई हैं चारों और उफनती लेहरें ये चारों युवक मिर्जापुर में मौज मस्ती के लिए मशूर लखनिया दरी में पिकनिक मनाने गए थे और बातों बातों में नदी के बीच में पहुँच गए इन्हें अंदाजा ही नहीं रहा कि बड़ा खत्रा आने वाला है अचानक नदी का जलस्तर बढ़ गया और चारों लेहरों के भमर में फंस गए प्रशासन की टीम ने उफनती लेहरों से इन सभी नौजवानों को बचाने के लिए रेस्क्यू आपरेशन शुरू किया पाँच घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद इन सभूं को लेहरों से सुरक्षित बचा लिया गया मौत के मूँ से लोटे सैलाने उस पल को याद कर सहम जाते हैं कल लखनिया दरी में कुछ इस थानिये पर रेटक आये हुए थे उसमें चार नवयोग फस गए थे अचानक पानी आ गया और रात में देर तक राहत और बचाओ कारी चलता रहा और उन्होंने सफलता पुरूग चारों को सुरक्षित बचा लिया यूपी के भी कई इलाकी बाड़ और बारिश से बिहाल है आस्मानी आफ़त के एक और तस्वीर दिखी कानफूर में दो दिनों की बारिश में कानफूर नगर निगम की पूल पट्टी खुल गई शहर के कई लाकों में पानी भर गया गलियों और सड़कों पर लोगों को पानी के बीच से गुजरना पड़ा सीवर और नालों के जाम होने से गंदा पानी लोगों की घरों में घुज गया है विधान सबाक शेतर के ओम पुर्वा में भी गंदा पानी लोगों के घरों में घुज गया इससे नाराज लोग स्थानिय पारशत को खीच कर पानी मिले गए पारशत को धक्के देते हुए महिलाओं ने उन्हें गंदे पाने से ले जाकर पूरे मुहले की हकिकत दिखाई जल भराव के बीच ही नेता जी को तख्त पर बैठा कर नारी बाजी करने लगे बारश से जल भराव के बाद कानपूर में राजनेती भी शुरू हो गई दूसरी और कानपूर के महराजपूर इलाके में बिजली गिरने से एक महिला की जान चली गई आधा हिंदुस्तान के आस्मान पर काली बादल मंडरा रहे हैं मौसम विभाग की भविश्वानी के मताबिक आस्मान से अभी और मुसलाधर आफ़त गिरेगी कानपूर से संजे सिंग के साथ आज तक वियूरो